बच्चा मेरे सामने करीब बारह तेरह साल का लड़का मेरे सामने एक आया तो उसने मुझे कार की बोनेट की तरफ इशारा करा मुझे। तो थोड़ा सा आगे जाके मैंने अपनी कार को रोका मैंने। तो उसके बाद देखने के लिए हम लोग दोनों कार से उतरे, बोनट खोला। बस इतनी देर हुई कि हमारे बैग वहाँ पर नहीं थे, गायब हो चुके थे।
इन तस्वीरों में दिख रहे मासूम और भोले भाले चेहरों के झांसे में मत आइएगा, वरना आपको भी पछताना पड़ेगा। इन मासूम चेहरों के पीछे शातिर लुटेरे छुपे हैं, जो कार की बोनट से तेल गिरने का बहाना बनाकर चंद सेकंड में लूट की वारदात को अंजाम देकर फरार हो जाते हैं। इनके कारनामे सुनेंगे तो आप भी हैरान रह जाएँगे। इस लुटेरे बच्चा गैंग ने पहले सोमवार दोपहर करीब 12 बजे पीलीभीत में Bareilly के बिहारीपुर कारोलान निवासी कंपनी सेक्रेटरी को अपना शिकार बनाया। सूचना पर पहुँची पीलीभीत पुलिस CCTV footage खंगालने और उनकी तलाश में जुटी थी। उधर इन शातिर बच्चों ने दोपहर करीब तीन बजे Bareilly पहुंचकर प्रेमनगर में आगरा के एक व्यापारी को अपना शिकार बना डाला। दोनों ही मामलों में एक ही तरीके से कार से तेल गिरने का बहाना बनाकर लूट की गई। इन शातिर बच्चों ने पीलीभीत में कार से लैपटॉप तो Bareilly में व्यापारी की कार से पाँच लाख रुपए और चेक से भरा बैग लूट लिया। पीलीभीत में वारदात के बाद बैग लेकर जाते शातिर बच्चे का CCTV footage भी सामने आया है। इसमें बैग लूटने वाले शातिर की उम्र महज 12 से 14 साल नजर आ रही है। पहले आप पीलीभीत में इस लुटेरे बच्चे गैंग का शिकार बने कंपनी सेक्रेटरी वसीम खान से सुनिए कि किस तरह शातिरों ने चंद मिनट में वारदात को अंजाम दिया। फिर आपको बताएँगे कि इस गैंग ने Bareilly में किसे अपना शिकार बनाया था।
कल पीलीभीत में मैं सुबह करीब साढ़े ग्यारह, पौने बारह के आसपास अपने घर से निकला Bareilly आने के लिए अपनी कार से। मेरे साथ में मेरे कज़िन थे और जब हम लोग पीली थोड़ा घर से थोड़ा आगे बढ़ के वहाँ पे धुनों का चौराहा है, तो वहाँ पे हम जब हमारी कार पहुँची तो वहाँ पे कल महासंक्रांति की वजह से खिचड़ी भोज हो रहा था वहाँ पर, तो थोड़ी सारी काफ़ी भीड़ थी वहाँ पर। तो मेरी गाड़ी जब स्लो हुई, थोड़ी थोड़ी स्लो करी मैंने गाड़ी अपनी, तो वहाँ पर एक बच्चा मेरे सामने करीब बारह तेरह साल का लड़का मेरे सामने एक आया, तो उसने मुझे कार की बोनेट की तरफ इशारा करा मुझे। तो मुझे लगा शायद ये कुछ कहना चाह रहा, तो खैर मैंने वहाँ पर उस पर गाड़ी रोकने नहीं रोकी, मैंने थोड़ा आगे बढ़ गया, थोड़ा आगे जाके मैंने गाड़ी रोकी वहाँ पर, अपनी कार रोकी जब मैंने, तो मैंने निकल के चेक करा तो कुछ मुझे दिखा नहीं। मैं दोबारा कार में बैठ के अपने थोड़ा आगे और बढ़ा। जैसे ही थोड़ा आगे बढ़ा, एक और व्यक्ति ने मुझे हाथ दे के कार की तरफ इशारा करा कि कुछ ऐसा जैसे कि कुछ लीक हो रहा है आपका, बोनेट की तरफ इशारा करा। तो मैंने उसकी बात को थोड़ा सा उस पर ध्यान दिया मैंने, तो थोड़ा सा आगे जाके मैंने अपनी कार को रोका मैंने। तो उसके बाद मैं और मेरा कज़िन जो है देखने के लिए हम लोग दोनों कार से उतरे, बोनट खोला। बस इतनी देर हुई कि हम लोग बोनट खोला तो हमें कुछ लगा नहीं वहाँ पर। हमने दोबारा बस बोनट बंद करके हम लोग आगे के लिए, उस समय हमने देखा नहीं कार में कि बैग हमारे दोनों बैग पीछे रखे हुए थे, उस समय हमने वो नहीं देखा। अब थोड़ा आगे जाके हमने फिर एक बार चेक करना सोचा, हमने कहा देखें ऐसा तो नहीं कि कोई और लीक होता हो, हम लोगों को ना देखा हो। तो जब हमने वहाँ पर जाके जब हमने चेक करा ये, तो हमने वहाँ हमारी नज़र पड़ी कि हमारे बैग वहाँ पर नहीं थे, गायब हो चुके थे। तो हम दोबारा फिर लौट कर आए, तो फिर वहाँ पे हमारे हम लोगों ने लोगों से पूछा, गच वहाँ पर काफ़ी लोगों से पूछा, तो फिर हम लोग फ़ौरन वहाँ पास में ही कोतवाली है, क्योंकि ये जो ये घटना जो है ये देवा चौकी के सामने की है और कोतवाली से मात्र पचास मीटर की लगभग दूरी होगी वहाँ पर।
तो हमने फिर कोतवाली जाके हमने इसकी सूचना दी। तो फिर साथ में दरो जो वहाँ के जो दरोगा जी थे वो लोग साथ में हमारे आए, काफ़ी CCTV footage उन्होंने देखा हमारा। तो उसमें लड़का जाता हुआ दिखा, बैग निकालता हुआ तो नहीं, जहाँ पर गाड़ी खड़ी थी वहाँ तो सीसीटीवी कोई वहीं कैमरा नहीं था वहाँ पर, लेकिन जहाँ से वो लेके गया मस्जिद के सामने से, वो CCTV footage में जाता हुआ दिखा है। उसके बाद उसके साथ ही एक और साथी था, जो दोनों ई रिक्शा में बैठ के वो लोग निकल गए। वो लोग
ये कल कितने बजे की घटना है करीब?
कल ये अराउंड बारह बजे की, कल बारह बजे की दोपहर की।
बारह बजे की। अच्छा, एक घटना शाम को यहाँ पे प्रेमनगर में भी हुई थी, वो भी सेम इसी तरीके की वारदात थी। तो क्या ये जो वहाँ आपके साथ घटना हुई है और यहाँ जो आरोपी हैं ये क्या सेम है?
देखिए, ऐसा अभी कंफर्म तो मैं नहीं कह सकता, ये तो पुलिस जांच कर रही है कि वो लोग सेम लोग हैं या क्या हैं। लेकिन जितना अभी सूचना मिली है कि जो लाल शर्ट पहना हुआ है, जो जो जिस बच्चे ने मेरा लैपटॉप बैग निकाला है, बैग निकाला है, वो भी रेड टी शर्ट पहना हुआ है, जैकेट पहना हुआ है। और ऐसा सूचना मिली है कि जो Bareilly में वारदात जो हुई है उसमें भी शायद वही बच्चा जो है वो रेड टी शर्ट, ऐसा ही उसी वो जो डिस्क्रिप्शन दिया है कि बारह तेरह साल की उम्र का है, रेड टी शर्ट पहना हुआ है, तो हो सकता है कि वो जो है सेम लोग, दोनों लोग सेम हो। तो लेकिन अभी ये तो जांच पुलिस का, जांच का विषय है, पुलिस कर रही है इसके बारे में।
क्या पीलीभीत पुलिस की ओर से Bareilly Police से कोई संपर्क किया गया है?
शायद उनसे किया गया है, संपर्क किया गया है।
ऐसी कोई सूचना पीलीभीत पुलिस?
जी जी जी, वहाँ मैं मेरे साथ ने मैंने जब उनको बताया था कि सेम ऐसी सूचना पीलीभीत में भी, Bareilly में भी हुई है, तो उन्होंने कहा था कि ठीक है हम इसको कोऑर्डिनेट करेंगे। मेरी बात भी हुई थी तो उन्होंने कहा हम कोऑर्डिनेशन में हैं, Bareilly पीलीभीत पुलिस के कोऑर्डिनेशन में हैं हम लोग।
पीलीभीत में कंपनी सेक्रेटरी वसीम खान का बैग लूटने के बाद ये शातिर बच्चे ई रिक्शा से पीलीभीत रेलवे स्टेशन पहुंचे। फिर Bareilly पहुंचकर दोपहर करीब तीन बजे प्रेमनगर में धोपी चौराहे के पास आगरा निवासी फुटवियर कारोबारी अशोक कुमार मिद्दा को इसी तरह अपना शिकार बनाया। उन्हें भी शातिर बच्चों ने कार के रेडिएटर से तेल टपकने का झांसा दिया तो अशोक और चालक दोनों कार से उतरकर कार की बोनट की ओर आगे आ गए। देखा तो पता चला कि किसी ने कार की बोनट पर तेल डाल दिया था। दोनों इसे देखने लगे, तभी शातिर बच्चा कार की पिछली सीट पर रखा कैश और चेक से भरा हुआ बैग लेकर फरार हो गया। सूचना पर सीओ फर्स्ट संदीप कुमार सिंह और प्रेमनगर इंस्पेक्टर आशुतोष रघुवंशी ने पहुंचकर सीसीटीवी खंगाले तो एक बच्चा बैग लेकर जाते हुए दिखाई दिया। आइए आपको दिखाते हैं इस घटना को लेकर सीओ ने क्या जानकारी दी थी।
ये प्रेमनगर थाना क्षेत्र के अंतर्गत आज अभी करीब तीन चालीस पे एक सूचना मिली कि एक व्यवसायी जो कि आगरा के रहने वाले थे अशोक कुमार मिड्डा, वो यहाँ पर व्यवसाय के संबंध में आए थे कुछ पैसा कलेक्शन करने के लिए और कलेक्शन पैसा जो बैग में उनके इनोवा में रखा हुआ था, एक जो कि सीसीटीवी कैमरे से दिख रहा है कि एक बच्चा करीब 12 से 13 साल का 14 साल का उम्र का है, वो ये कार की तरफ बोनट की तरफ ये खोल के अपना इंजन या कुछ प्रॉब्लम को उसको देखने लगे, तभी वो लड़का इनके कार से वो पैसे का बैग उठा के वो ले जाते हुए दिखा है। इस संबंध में संबंधित पीड़ित द्वारा एक प्रार्थना पत्र थाने पर दिया गया है, जिसमें अभियोग पंजीकृत कर उन अभियुक्तों की तलाश जो है लगातार की जा रही है और ट्रैक किया जा रहा है। जैसे ही होता है ना इस घटना का जल्दी से जल्दी हम लोग कोशिश करेंगे अनावरण। जैसा कि उन्होंने अपने एप्लीकेशन में पाँच लाख रुपए का उल्लेख किया है, फिलहाल और इन्वेस्टिगेशन की जा रही है कि कहाँ कहाँ से उन्होंने पैसे कलेक्ट किए, क्या है, ये सारे फैक्ट देखे जा रहे हैं।
ये दोनों घटनाएं देखकर साफ हो जाता है कि ये लुटेरा बच्चा गैंग Bareilly मंडल में घूम घूम कर लोगों को अपना शिकार बना रहा है। the leader Hindi की भी आपसे अपील है कि आप भी इस गैंग से सतर्क रहें और इसका अगला शिकार बनने से बचें।